अस्सलाम वालेकुम dear students, exercise eight point six के जो पहले पहला क्वेश्चन था उसके ट्वेल्व पार्ट्स थे वो हमने कर लिए। आज हम इसका क्वेश्चन नंबर टू करेंगे और हमारी जो एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर टू में उसने आप ज़रा क्वेश्चन पढ़ें। सबसे पहले उसने लिखा क्या है, फैक्टराइज बाय यूजिंग आइडेंटिटी। अभी जो एक्सरसाइज एट पॉइंट फाइव थी उसमें मैंने आपको कुछ आइडेंटिटीज़ जो है वो बताई थी, कुछ फार्मूलाज हमने पढ़े थे। उन्हीं में से एक फार्मूला हमने पढ़ा था कि a square minus b square किसके इक्वल होता है। आप एक दफ़ा वैल्यू को प्लस में लिखते हैं और एक दफ़ा आप इसको माइनस में लिखते हैं, ठीक है। ये ये वाली आइडेंटिटी इन सारे क्वेश्चंस के अंदर जो है ना वो यूज़ होगी। तो इसको सॉल्व करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके पास है जी four a square minus twenty five. अब आप इस क्वेश्चन को ज़रा गौर करेंगे, आपको ये सारे क्वेश्चन जो है वो इस फॉर्म में दिए हैं, आपने इनको इस फॉर्म में जो है ना वो लिखना है। तो इसको सॉल्व करते हैं। तो ये सबसे पहले आपने इसको स्क्वायर बनाना है, तो जो फोर है वो होता है टू ए का whole square minus twenty five किसका स्क्वायर होता है, फाइव का, तो ये आपका फाइव का होल स्क्वायर। इसी के साथ ये सारा आपका बन गया ए स्क्वायर माइनस ये सारा आपका बन गया बी स्क्वायर, जो कि किसके इक्वल होता है, ए प्लस बी के और ए माइनस बी के। एक दफ़ा आप प्लस में वैल्यू लिखेंगे और एक दफ़ा आप इसको माइनस में लिखेंगे, ठीक है। ये आपने स्क्वायर बना लिया इसका। अब आप इसको एक दफ़ा प्लस में लिख दें, टू ए प्लस फाइव एक ब्रैकेट में और टू ए माइनस फाइव अगली ब्रैकेट में, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। मैं दोबारा आपको रिपीट कर रहा हूँ कि आपके पास जो क्वेश्चन गिवन है इस सारे एक्सरसाइज के अंदर वो इस फॉर्म में है, ए स्क्वायर बी स्क्वायर में। सबसे पहले तो आपने उसको ए स्क्वायर बी स्क्वायर में उसको लिखना है। जैसे ही वो ए स्क्वायर बी स्क्वायर की फॉर्म में आ जाएंगे तो आपने उसको आ, उसके फार्मूले के मुताबिक जो है जो उसके इक्वल आता है वो आपने उसको लिख देना है, ठीक है। Four x square minus nine y square अगला जो इसका पार्ट है, four x square minus nine y square, ठीक है। सबसे पहले तो आप इसका स्क्वायर, फोर का स्क्वायर जो है वो टू, ये होल स्क्वायर हो गया, माइनस नाइन होता है थ्री का, ये होल स्क्वायर हो गया, ये ए स्क्वायर बन गया, ये बी स्क्वायर बन गया, जो कि किसके इक्वल होता है, इसके इक्वल होता है। आप इसको लिखेंगे two x plus three y और two x minus three y, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। इसी तरह से sixteen a square सिक्सटीन बी स्क्वायर है, sixteen b square minus a square. तो सिक्सटीन किसका स्क्वायर होता है, फोर का, फोर बी का होल स्क्वायर माइनस और ये ए का होल स्क्वायर। तो ये आपके पास आ जाएगा four a four b plus a और फोर बी माइनस ए, ये आपका आंसर आ गया। इसी तरह से लिखा हुआ है eight x square minus eighteen y square. अच्छा जी, अब ये एट भी किसी का स्क्वायर नहीं होता ना एटीन किसी का स्क्वायर होता है, तो अब आप इसमें लेंगे कॉमन, ठीक है, एट और एटीन जो है वो आपका कॉमन आएगा। तो आप देखें कि ये किस टेबल पे जो है वो डिवाइड हो जाते हैं, तो ये हम कर लेते हैं टू टू फोर ज़ार जो है वो एट और टू नाइन ज़ार एटीन, ठीक है। अब ये देखें, ये आपका ए स्क्वायर भी बन गया और ये बी स्क्वायर भी बन गया। टू आपने वैसे लिख देना है और ये आ जाएगा टू एक्स का whole square minus three y का होल स्क्वायर। तो आप इसको एक दफ़ा प्लस में लिख दें, two x plus three y और two x minus three y, ये आपका आंसर आ गया। इसका सिक्स पार्ट देखते हैं। सिक्स पार्ट है minus one plus into x plus one का होल स्क्वायर। अच्छा, सिक्स पार्ट को मैं लिखता हूँ इस तरह से, ये देखें x plus one whole square minus one. तो क्या इससे कोई फर्क पड़ा है? नहीं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। ये जो प्लस वाली वैल्यू थी मैंने क्या किया है, इसको फर्स्ट पे लिख दिया है, ठीक है, और जो माइनस वाली वैल्यू थी इसको मैंने बाद में लिख दिया ताकि मेरे पास ये बन जाए a square minus b square, ये फॉर्म जो है ना वो मेरे पास आ जाए। इसी तरह से मैंने इसको ये जो प्लस वाली वैल्यू थी इसके शुरू में लिख दिया और ये जो माइनस था इसको मैंने अरेंज करके बाद में लिख दिया। अब ये तो सारा ए स्क्वायर हो गया, एक्स प्लस वन, ये सारा आपका ए स्क्वायर माइनस और ये आपका बी स्क्वायर, ठीक है। अब आप इसको एक दफ़ा प्लस में लिखेंगे और एक दफ़ा इसको माइनस में लिखेंगे, x plus one plus one. याद रखें ये साइन नहीं आपने चेंज करना, ये इसके अंदर वाला साइन आपने चेंज नहीं करना, ये जो ब्रैकेट के बाहर वाला साइन होगा जो फार्मूले में गिवन होगा वो आपने चेंज करना है। अब मैंने इसको एक दफ़ा ये देखो, ये मैंने लिख दिया x plus one, ये सारी वैल्यू और प्लस वन, ये एक दफ़ा प्लस में हो गया, और अब इसको माइनस में लिखूंगा x plus one minus one, ठीक है। अब आप इसको सॉल्व कर लें तो ये आपके पास आ गया x plus two, यहां से ये वन जो है वो कैंसिल हो गया और ये आपके पास बचा x, तो ये आपके पास जो है ना वो आंसर आ गया।
इसका नेक्स्ट पार्ट देखें, x square minus into y plus z का होल स्क्वायर। अच्छा जी, ये आपका एक्स स्क्वायर बन गया सारा, माइनस वाई प्लस जी, ये आपका बी स्क्वायर, ये सारा आपका ए स्क्वायर माइनस ये सारी वैल्यू आपके लिए है बी स्क्वायर, ठीक है, जो कि किसको इक्वल होगी, एक दफ़ा प्लस में और एक दफ़ा माइनस में। आप इसको लिखें सबसे पहले x plus में लिख दें, ये साइन आपने बदलना है, x plus y plus z, ये मैंने लिख दिया। उसके बाद मैं इसको माइनस में लिखूंगा, x minus, इस माइनस की वजह से ये साइन भी बदल जाएगा, माइनस z, इस तरह से ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। ये क्वेश्चन आप दोबारा देखें कि ये आपके पास क्वेश्चन था, इसको सारा ए स्क्वायर बना दिया, इसको मैंने बी स्क्वायर जो है वो पहले ऑलरेडी बना था, एक दफ़ा प्लस में लिखना है आपने वैल्यू को इसके मुताबिक, ठीक है। तो ये सारी वैल्यू को मैंने ये वाला साइन चेंज किया है, ये प्लस हो गया, वाई प्लस जी पहले से गिवन था। नेक्स्ट स्टेप मैंने इसको माइनस में लिखना था, माइनस का मैंने जो है वो साइन इधर लिखा, लेकिन इस माइनस ने ये साइन भी चेंज कर देना है, आपने ब्रैकेट खोल के लिखना है इसको। ब्रैकेट जब खोलेंगे तो आपको बार बार मैंने बताया है कि ब्रैकेट के बाहर अगर माइनस है तो ये अंदर वाला साइन जो है वो चेंज हो जाएगा। ये आपका आंसर आ गया। Seven x square minus seven y square, ये तो आसान सा है कि आपके पास सेवन जो है वो कॉमन है, सेवन आप कॉमन ले लें, अंदर आपके पास x square minus y square बन गया। तो इसको आप पहले होल इस तरह स्क्वायर में लिखें, ऐसे y का होल स्क्वायर, तो आप एक दफ़ा x plus Y आ गया और दूसरी तरफ x minus Y आ गया, ये आपका आंसर आ गया। Five a square minus twenty b square, ये भी आपको पता है कि ना फाइव किसी का स्क्वायर है ना ट्वेंटी किसी का स्क्वायर है, तो आप इसमें कॉमन ले लेंगे। फाइव हमारे पास आ गया कॉमन, फाइव कॉमन बाहर, तो आपके पास ये ए स्क्वायर माइनस फाइव के टेबल में ट्वेंटी जो आता है, फाइव फोर the twenty, ये बी स्क्वायर, तो ये आपका ए का होल स्क्वायर बन गया, माइनस फोर किसका स्क्वायर होता है, टू का, ये टू बी का होल स्क्वायर। तो आप इसको लिखें ए प्लस टू बी और ए माइनस टू बी, ये आपका कंप्लीट हो गया। Last part, लास्ट पार्ट आपके पास x four minus y four. अब आप इसको क्या करेंगे, इसको फैक्टराइज कर लें, इसको ब्रेक कर लें इस तरह से, एक्स स्क्वायर का स्क्वायर माइनस वाई स्क्वायर का स्क्वायर। अब अगर आप थोड़ी देर के लिए ज़रा अंदर वाली वैल्यूज़ को भूल जाएं, अंदर अंदर जो स्क्वायर है इसको अगर आप थोड़ी देर के लिए भूल जाएं तो आपके पास है x square minus y square जो कि इसके इक्वल होता है। आप इसको वेरिएबल्स को उसके मुताबिक चेंज भी कर सकते हैं, यानी कि ए स्क्वायर है माइनस बी स्क्वायर है। आप इसको एक दफ़ा प्लस में लिखें और एक दफ़ा इसको माइनस में लिखें, तो ये आ जाएगा आपके पास x square plus y square और x square minus y square. अभी जो बाहर वाले स्क्वायर थे मैंने उनको सॉल्व किया है, बाहर वाले स्क्वायर के मुताबिक एक दफ़ा वैल्यू आपकी प्लस में लिख दी और एक दफ़ा आपकी माइनस में लिख दी। अब ये प्लस वाली वैल्यू तो एज it is दोबारा आ जाएगी, लेकिन इसके ऊपर जो है वो अब दोबारा फार्मूला लग जाएगा जो कि ये वाला है कि एक्स स्क्वायर ए स्क्वायर, यानी कि ए स्क्वायर बी स्क्वायर है, ये आपके पास इस वक्त ये है, तो उसको हमने उसके इक्वल लिखना है। तो सबसे पहले आप इसको जो है स्क्वायर की फॉर्म में लिखेंगे, प्लस वाली वैल्यू आपकी वैसे ही आ जाएगी, इसको आप लिखेंगे x का होल स्क्वायर माइनस वाई का होल स्क्वायर, ताकि पता चले इस पे हम फार्मूला जो है वो लगा रहे हैं। Next step x square plus y square, ये आपके पास वैल्यू वैसे ही, तो ये आ जाएगा, एक दफ़ा आप प्लस में लिखें और एक दफ़ा इसको ऐसे माइनस में लिखें, ये आपका कंप्लीट हो गया। ठीक है, ये क्वेश्चन नंबर टू है, उसके सिर्फ दो या तीन पार्ट्स हैं वो मैंने नहीं किए, वो बिल्कुल इसी तरह से होंगे। आपने ये कंप्लीट करना है और इसी के साथ जो आपकी एक्सरसाइज है वो कंप्लीट हो गया। प्रैक्टिस आपने नहीं छोड़नी, प्रैक्टिस आपने लाजमी करनी। Thank you.